हेलो गाइस आज हम बात करेंगे क्लास 11 फिजिक्स ऑक्टोमर 2021 का जो आपका फॉस्ट एक्जाम है उसका मनलब जो पेपर मनलब उसके बारे में डिसकेशन करेंगे ठीक है उसका टाइम प्रियर रहेगा दो घंटे का याने की टू और और टोटल मार्क्स आएंगे 15 तो यह ज देख लेगा आपकी स्कूल private है फिर भी इसमें से आएगा में किज्ञान वह उस प्रकार से निकाले ुoney जानता हूँ इसलिए मुझे trust है कि इससी में से आएगा देख लेना 844400 याद करीलो आ नंबर केमके हवे तेमारा मेल्स ना सवाल हो ए के फिजिक्स, केमेस्ट्री के बायोलोजी ना सवाल हो ए तमामे तमाम प्रस्णानों सोलिशन मल शे तमारा वोटसेप नंबर पर बस तमारा फोन नी अंदर डाव उट नटनों सारी चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार्चार कोशेन आपको एक माक्स में पुछे जाएंगे यह वीडियो का पार्ट वन होगा वाइट तू बेजिक प्रिंसिपल इन फिसिक्स विच इस दो वीकेस्ट फंडमेंटल फोर्स इन नेचर अग्ट्रिक फोर्स बेविन तू प्रोटोन इस ताम्स ग्लेविटेशनल फोर्स बि पॉइंट जीरो सिक्स नाइन जीरो जीरोज़ेड उसके बाद वन माइक्रोमेटर इंटू वन नेनो मेटर अपन फंटीमीटर इकुल टू कितने होते हैं पर सेक्शन बी में मतलब यह जो होगा वो नैनोमेटर नम है ना तो एड इट इस मेभी पीकोमेटर शायद so section b answer in short for the following questions each carries two marks to write a short note sorry on a strong nuclear force so each side of a cube is measured to be 7.203 meter what are the total surface area and the volume of the cube to appropriate significant figures और उसके और में एक क्वेशन ऐसा पुछा जाएगा ओके उसके और में एक क्वेशन the volume of cube of side 1 cm is equal to इतने फिर the surface area of solid cylinder of radius 2 cm and height 10 cm is equal to how many so using parallax method parallax method to explain the measurement of large distance उसके बाद अपना section c है तो इसमें जो question दिएगे आपको तीन marks देंगे ठीक है तो यह सारी तीन marks के version आपको करना चैनल पर नहीं है तो subscribe करना है और डिसक्रीश अपने लिंक है जिस पे आप जाकर यह paper डाउनलूट कर सकते हो student यह है section d इसका जिसमें आपको explain करना है पहले तो error of sum of distance, sum of a distance, error of a product or a quietant, फिर error in case of measured, sorry measured quantity rises to a power what is called error, error क्या होती है, two resistor of resistance r1 equal to 100 plus or minus 3 ohm and r2 equal to 200 plus or minus 4 ohm are connected, so option a और b दिया गया है in series in parallel, so okay इसका solution आपको दोनना है, ठीक है